हेलो फ्रेंड्स आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है उन सभी यूजर्स के लिए जो कि अपने सौमी के डिवाइस में मिवाइ 12 को टेस्ट करना चाते हैं मिवाइ 12 को यूज़ करना चाते हैं तो यह सावा इन्फरमेशन में इस विडियो में देने वाला हूँ तो अभी तक आपने मने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें तो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि यहाँ पर Google Form फिर से रिलीज हो गया है और Thread में यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है Recruitment of MIUI 12 Beta Testers तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दू कि अगर आप बहुत ही ज़्यादा इंट्रेस्टेड है MIUI 12 को यूज करने के लिए तो आपको यह form फिल करना होगा और सबसे अच्छी information यह है कि यह beta testers है globally अब global के अंदर जितने भी country आते हैं सभी में आपको यह update देखने को मिलेगा आपको यहाँ पर test करना है और telegram group में आपको इसका information देना है telegram group join करने का भी link यहाँ पर दिया हुआ है ताकि जाब आप यहाँ पर testers वने तो आप information देते रहे किस किस devices के लिए testing purpose के लिए start हुआ है तो यह है Redmi Note 7, Redmi Note 8 Pro और Poco F1 और धीरे धीरे आपको ऐसे ही सभी device के लिए आपको beta testing start कर दी जाएगी और आप उसको test कर सकते हैं और finally कुछ दिनों के बाद सभी stable में आपको देखने को मिलेगा तो यह testing purpose के लिए है और आप अपने code को check कर सकते हैं जैसे कि MI means global version, IN means Indian version, EU means European version, RU means Russian version और ID means Indonesian version तो यहाँ पर types होता है आपका MIUI version का जो कि आप देख सकते हैं example के तोर पर भी दिखाया हुआ कि आपका version कौन सा है Global है, Indian है, Russian है या फिर Indonesia का है तो आप यहाँ पर test कर सकते हैं उसके बाद मी pilot testers के लिए यहाँ पर recruitment स्टार्ट कर दी गए आपके पास चाहिड सी बात है MI का phone होना चाहिए आपको यहाँ पर MI account होने चाहिए और आपको flash tools वगरा के बारे में सही information होना चाहिए और यहाँ पर आप अगर कहीं भी फंसे तो आप अपने phone को safely तरीके से निकाल सके बैक अप करके आपको अच्छी खासी knowledge के साथ इसको यहाँ पर flash करना भी आना जाए तो इसलिए यहाँ पर जो लोग काफी interested होते हैं नएने features को use करना चाहते हैं उनको यहाँ पर global beta testers बनाया जाता है और उनके information को telegram में feedback की रूप में लिया जाता है और जो भी bugs होते हैं या फिर जो भी features यहाँ पर बताया जाते हैं उनके द्वारा उसी को आगे development में काम कि दिया जाता है और फिर stable में उसको सही तरीके से दिया जाता है तो यह testers के लिए जो लोग interested हैं जिनको भी यह सारा information पता है description में link दे दूँगा जाके आप वहाँ पर काफी अच्छे तरीके से इसको try कर सकते हो अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आपको try कैसे करना ह तो यहाँ पर जो मैं trade दूँगा उसके अंदर आपको google form का भी आपको यहाँ पर link देखने को मिल जाएगा simply उस पर आपको click करना है और अपने email id से यहाँ पर login हो जाना है जैसे आप sign up हो जाएंगे यहाँ पर अपने email id से तो कुछ information आपको यहाँ पर google form में share करने ताकि आप select हो पाएं और जैसे आप select होंगे तो आपका जो me account id है वो telegram group में आपको देखने को मिल जाएगा जहाँ आप join कियोंगे फिर आपको stable में आपको बीटा stable में आपको टेस्टिंग के लिए आपको update आपकी OTA में देखने को मिलेगा तो सबसे पहले आपको email यहाँ पर fill करना है जैसे कि आपका इंडिया के लिए है या फिर चाइना के लिए रसिया के लिए है वह आप यहाँ पर fill कर सकते हैं इसके बाद telegram username आपको यहाँ पर fill करना है तो यह सारे information देने के बाद submit कर देना है आपका काम हो गया और जब यह testing start होगा और आप eligible होंगे तो आपको यह update देखने को मिल जाएगा उमिद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया थे इस वीडियो को like करें हमाना चैनल को subscribe करें और ऐसे support करते रहें कोई भी question हो तो आप comment section में comment कर सकते हैं और धीरे धीरे इसी तरीके से सभी device के देखने को मिल जाएगा तो उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा तो फिर मिलते हैं कि नए वीडियो के साथ तब तक आप ऐसे ही देखते रहे हमारा चैनल रवनी इन्फोटेक